आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
आज का हमारा प्रश्न है, यदि p वास्तविक है तथा समीकरण p x जमा एक, x जमा तीन जमा दो बराबर ज़ीरो के मूल वास्तविक नहीं है तो p का मान ज्ञात कीजिए। तो इसके लिए सबसे पहले हमें इस समीकरण को हल करना होगा जो हमें दी गई है। यदि हम इसे हल करते हैं तो किस प्रकार करेंगे? X जमा एक को x जमा तीन से गुणा कर लेंगे। X की दो जमा चार x जमा तीन जमा दो बराबर ज़ीरो। इसके बाद हम p से गुणा कर लेते हैं इसको। तो p से गुणा करने पर हमारे पास बन जाएगा p x की दो जमा चार पी एक्स जमा तीन पी जमा दो बराबर ज़ीरो। तो ये द्विघात समीकरण हमारे पास कुछ इस प्रकार बन जाती है, जिसमें कि a p के बराबर है, b चार पी के बराबर है और c तीन पी जमा दो के बराबर है। ये जो a है वो हमारे पास x की दो का गुणांक होता है और b x का गुणांक होता है और c अचर पद होता है, जो कि हमने अभी यहाँ पर लिखा है। तो इस प्रकार यदि हम इन तीनों का प्रयोग करके यहाँ से विविध कर ज्ञात करें, विविध कर मतलब d, इसके लिए हमारे पास सूत्र क्या होता है? B की दो घटा चार ए सी। जैसे कि हमें पता है ए बी सी ये तीनों है ही हमारे पास, तो इन सभी को इसमें रख देते हैं। तो ये हमारे पास d का पता लग जाएगा यहाँ से, b का वर्ग मतलब सोलह पी की घात दो घटा चार, ए हमारे पास p है और c का मान भी रख देते हैं तीन पी जमा दो। और यदि इसे थोड़ा हल करें तो हमारे पास क्या आ जाएगा? सोलह पी की घात दो घटा बारह पी की घात दो घटा आठ पी, सोलह पी की घात दो घटा बारह पी की घात दो तो चार पी की घात दो बन जाएगा घटा आठ पी। और यदि हम इसके गुणनखंड भी कर लें तो वो क्या बनेंगे? चार पी तो उभयनिष्ठ है, बाहर आ जाएगा, यहाँ बच जाएगा पी घटा दो। अब हम इसमें इस डी का प्रयोग क्या करेंगे, हम प्रश्न में आ जाते हैं। प्रश्न में हमें एक शर्त दी गई है कि पी पी तो वास्तविक है, समीकरण इसके जो मूल है वो वास्तविक नहीं है। तो मतलब मूल वास्तविक कब नहीं होते? जब d ज़ीरो से छोटा होता है, तभी हम ये कहते हैं कि मूल वास्तविक नहीं है। तो इसके लिए हमारे पास ये जो d का मान है इसे हमें ज़ीरो से छोटा रखना होगा। तो जैसे कि हम लिख देते हैं यहाँ पे चार पी पी घटा दो छोटा है शून्य से। अब हमें ये देखना होगा p के ऐसे कौन से मान हैं जिन पर ये ज़ीरो से छोटा होगा। तो उसके लिए हम यहाँ पर एक संख्या रेखा का प्रयोग करेंगे जिससे कि आसानी से समझ में आ जाए। सबसे पहले देख लेते हैं हमारे पास दो गुणनखंड बन गए। तो यदि हम चार पी बराबर जीरो रखते हैं तो p का मान जीरो बन जाता है। यदि p घटा दो बराबर जीरो रखते हैं तो p का मान दो बन जाता है। अब यदि हम इन दोनों मानों का प्रयोग संख्या रेखा पर करें तो किस प्रकार होगा? यहाँ जीरो मान लिया हमने, यहाँ दो मान लिया। अब यदि हम दो से बड़ा P का कोई भी मान रखें, जैसे कि तीन, चार, पाँच कुछ भी रखें, या कोई भी दशमलव में रखें, दो दशमलव एक या कुछ भी रखें, तो ये द्विघात बहुपद जो भी है हमारा वो ज़ीरो से बड़ा हो जाएगा। जैसे कि दो से बड़ा कोई तीन मान लीजिए हम रखते हैं, तो यहाँ से क्या आएगा, चार गुणा तीन, तीन घटा दो, तो ये बारह, ये एक, इस प्रकार ये धनात्मक आ जाएगा हमारे पास। और यदि हम जीरो और दो के बीच का कोई मान रखते हैं p की जगह पे, तो ये ऋणात्मक आ जाएगा। जीरो से छोटा यदि रखेंगे तो फिर से धनात्मक आ जाएगा। अब हमें इसको क्या रखना है, जीरो से छोटा। इसका मतलब क्या हुआ कि p का मान जीरो और दो इन दोनों के मध्य होना चाहिए। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि p जीरो से बड़ा होगा, दो से छोटा होगा, जिससे कि ये द्विघात बहुपद मतलब d जो है हमारे पास वो जीरो से छोटा हो जाएगा। और d यदि जीरो से छोटा हो गया तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब इसके मूल वास्तविक नहीं है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।